नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स एनएचएम द्वारा एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर आ चुका है। इसमें दोस्तों स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ की गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ, तीन सौ उनचास पद यहाँ पर रहेंगे। नंबर ऑफ Vacancy यहाँ पे 349 यहाँ पे इंक्लूड की गई। Bsc Nursing या फिर Gnm वाले सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें। इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म आप सभी को यहाँ पे फिल करना है। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, हेडिंग आप सभी लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है office of the commissioner health and family welfare and mission director national health mission Andhra Pradesh. तो एनएचएम आंध्र प्रदेश द्वारा ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। अभी हाल ही में ये जानकारी ऑफिशियली आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई गई। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को आप पे लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। और इसी तरीके से वैकेंसीज की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। एनएचएम द्वारा स्टाफ नर्स की हर एक Vacancy की डिटेल इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे Vacancy टेबल में देख सकते हैं, सभी तरह के पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई, लेकिन हम लोग यहाँ पे स्टाफ नर्स की पोस्ट को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और बिल्कुल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्टाफ नर्स की यहाँ पे सभी तरह के पोस्ट यहाँ पे अलग-अलग शामिल की गई। देख सकते हैं यहाँ पे स्टाफ नर्स का यहाँ पे इसमें इस डिपार्टमेंट में तीन पद हैं और स्टाफ नर्स का ये वाला जो डिपार्टमेंट है एनसीडी का, इसमें सोलह पद हैं। साइकेट्रिक नर्स के यहाँ पे एनएमएचपी के अंतर्गत यहाँ पे एक पद है। नर्स फॉर गायरेटिक केयर और पैलेटिव केयर के अंतर्गत एनएसीडी यहाँ पे डिपार्टमेंट में तीन पद हैं। स्टाफ नर्स आरबीएसके में दो पद हैं और स्टाफ नर्स के यहाँ पे एमएच के अंतर्गत यहाँ पे पद यहाँ पे शामिल किए गए। और देख सकते हैं स्टाफ नर्स के जो टोटल पद हैं पच्चीस यहाँ पे शामिल किए गए। ये Nursing स्टाफ की Vacancy यहाँ पर आएंगी। अब दोस्तों थोड़ा नीचे की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी लोग यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ पे देख लें। तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे Gnm का डिप्लोमा वाले हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और Bsc Nursing है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। और काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना भी आपको यहाँ पे ज़रूरी है। तो पंजीयन भी आप सभी लोगों से यहाँ पे मांगा गया काउंसिल का। Nursing काउंसिल में आप लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड भी हो। सभी पोस्ट के लिए जितनी भी स्टाफ नर्स की Vacancy है पच्चीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। सॉरी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी दी जाएगी। और ये वाला जो डिपार्टमेंट है इसमें स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए बीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद Nursing स्टाफ की और भी Vacancy यहाँ पे इंक्लूड की गई। और नीचे की तरफ बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे ये वाले कॉलम में देख सकते हैं, ये सारी Nursing स्टाफ की Vacancy है, स्टाफ नर्स की एनसीडी डिपार्टमेंट में इकतीस पद हैं और 31 नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। स्टाफ नर्स का एनसीडी ये जो डिपार्टमेंट है 188 पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। साइकेट्रिक नर्स की यहाँ पे देखिए एनएमएचपी के अंतर्गत यहाँ पे 18 पद हैं। नर्स फॉर गायरेटिक यहाँ पर पैलिएटिव केयर के अंतर्गत यहाँ पे 13 यहाँ पे पोस्ट है और स्टाफ नर्स आरबीएसके के अंतर्गत यहाँ पे 18 पद है। और देख पा रहे होंगे स्टाफ नर्स के यहाँ पे एमएच और 30 पद यहाँ पे शामिल किए गए और सैलरी पैकेज भी आप लोगों को बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ बेसिस पे ये वेतन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो 324 पद यहाँ पे ये शामिल किए गए और ऊपर मैंने आप सभी लोग को यहाँ पे बताया कि स्टाफ नर्स के अलग से ये 25 पद हैं, तो 324 पद यहाँ पे स्टाफ नर्स के बताएँ और इसके बाद ये 25 पद यहाँ पे अलग से हो गए। तो कुल मिला के यहाँ पे जो है 349 number of vacancy staff nurse के लिए यहाँ पे रहने वाली है। Bsc या फिर Gnm वाले सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Nursing काउंसिल में आप सभी लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है और लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो अप्लाई करने के लिए सबसे नीचे की तरफ ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया जा रहा है। पोस्ट वाइज आप लोगों को यहाँ पे फॉर्म प्रोवाइड कराए गए हैं। तो जो भी आपकी पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं तो आप लोग यहाँ पे फॉर्म आप लोग यहाँ पे इसमें डाउनलोड कर लें और फॉर्म को आप लोग यहाँ पे इसमें फिल करेंगे। जो भी आपके यहाँ पे बेसिक डिटेल है, क्वालिफिकेशन डिटेल है, एक्सपीरियंस की डिटेल है, तो सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करानी है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को डिक्लेरेशन भी अंत में आपको यहाँ साइन करना है, सिग्नेचर आप लोग यहाँ पे करेंगे। और जितने भी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आपको यहाँ पे दी जा रही, ये सारा आपको फोटोकॉपी का सेट सेल्फ अटैच करके एड्रेस पे आप लोगों को यहाँ पे भेज देना है। तो एड्रेस की जानकारी मैं आपको दे देता हूँ कहाँ पे आपको भेजना है और लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो देख सकते हैं लास्ट डेट जो है 15 सितंबर 2021 शाम के 5 बजे तक का समय आपको यहाँ पे दिया जा रहा। और एड्रेस की जानकारी भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। Office of the commissioner health and family welfare and mission director, national health mission Andhra Pradesh, यहाँ पे इस एड्रेस पे आप लोगों को अपना यहाँ पे आवेदन भेज देना है। और लास्ट डेट जो है 15 सितंबर 2021 यहाँ पे निर्धारित की गई। तो आप लोग इस डेट तक, इस समय तक आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं सेल्फ अटेस्ट करके यहाँ पे इस एड्रेस तक पहुँच जाना चाहिए। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा। सारी जानकारी ऑलरेडी यहाँ पे फिक्स कर दी गई। जैसे कि देखिए नोटिफिकेशन जो है इकतीस आठ को यहाँ पे जारी किया गया और 15 सितंबर इसकी लास्ट डेट है। मेरिट लिस्ट आपके यहाँ पे जो बनेगी 22 सितंबर तक।
27 सितंबर 2021 को फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी जारी होगी और अपॉइंटमेंट के ऑर्डर जो है आप लोगों के 30 सितंबर को यहाँ पे जारी कर दिए जाएंगे। आप लोग अपनी यहाँ पे ज्वाइनिंग लेंगे और चार दस दो हज़ार इक्कीस को आप लोग रिपोर्टिंग करेंगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दी। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा। लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और एनएचएम की हर एक Vacancy की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और एनएचएम की हर एक Vacancy की डिटेल इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.